नमस्कार, ज्ञान गंगा भारत इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम विषय हिंदी में कहानी लेखन, मुद्दों के आधार पर कहानी लेखन, इस विषय की जानकारी प्राप्त करने वाले हैं। मुद्दों के आधार पर कहानी लेखन, इस विषय पर हमेशा आपको परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है। तो किस प्रकार हमें मुद्दे पढ़कर कहानी लेखन लिखनी है, यह हम उदाहरण की सहायता से समझाने का प्रयास करेंगे। मैंने उदाहरणार्थ दिया है मुद्दे, हवा और सूर्य में झगड़ा, एक आदमी का उधर से निकलना, दोनों में शर्त, आदमी का कंबल उतरवाना, हवा का तेजी से चलना, आंधी का आना, सर्दी बढ़ना, आदमी का कंबल कसकर लपेटना, सूर्य की बारी, तेजी से चमकना, गर्मी का बढ़ना, आदमी का कंबल उतरा कर हाथ में ले लेना, हवा का हार मान लेना और सीख। ऐसे मुद्दे आपको अलग अलग मुद्दे परीक्षा में पूछे जाते हैं और मुद्दे पढ़ने के बाद आपको उस मुद्दों के आधार पर हमें कहानी को नाम देना पड़ता है और उस कहानी लिखने के बाद आपको उससे क्या सीख मिली, यह सीख भी आपको अंत में लिखनी पड़ती है। अभी हमने मुद्दे पढ़ लिए तो हमने मुद्दों से आधार पर हमने कहानी को नाम क्या दिया है, हवा और सूर्य। कहानी को नाम क्या दिया है, हवा और सूर्य। और जैसे हमने स्टार्टिंग से पॉइंट मुद्दे पढ़े, उस मुद्दों के आधार पर हमने कहानी लेखन लिखना स्टार्ट करना है। जैसे मैंने लिखा है, एक दिन हवा और सूर्य में झगड़ा हो गया। हवा कहती थी कि वह बलवान है, सूर्य कहता था कि वह बलवान है। दोनों में बहुत बहस हुई पर कोई हल न निकला। तभी दोनों ने देखा एक आदमी कंबल ओढ़कर जा रहा है। हवा ने कहा, हम दोनों में से जो इसका कंबल उतरवा देगा वही बलवान माना जाएगा। सूर्य ने शर्त मान ली। पहला अवसर हवा को मिला। वह बहुत तेजी से तेज गति से चलने लगी। थोड़ी देर में वह आंधी में बदल गई। तेज हवा के कारण उस आदमी को और अधिक सर्दी लगने लगी। उसने अपना कंबल अच्छी तरह से लपेट लिया। हवा ने बहुत जोर लगाया पर वह आदमी का कंबल न उतरवा सकी। अब सूर्य की बारी थी। उसने अपना कमाल दिखाना शुरू किया। सूरज तेजी से चमकने लगा। देखते ही देखते सर्दी समाप्त हो गई। मौसम गर्म होने लगा। उस आदमी को गर्मी लगने लगी और पसीना आ गया। उसने अपना कंबल उतराकर हाथ में ले लिया। हवा का घमंड सदा के लिए टूट गया। वह सिर झुकाकर सूर्य से बोली, तुम सचमुच बलवान हो। अब यह कहानी पढ़ने के बाद, लिखने के बाद हमें क्या सीख मिलती है? घमंडी का सिर नीचा होता है।
इस प्रकार आज हमने विषय हिंदी में कहानी लेखन, मुद्दों के आधार पर कहानी लेखन किस प्रकार लिखनी चाहिए, यह हमने उदाहरणों की सहायता से समझाने का प्रयास किया। आपको यह वीडियो कैसे लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना। अगर आप हमारे ज्ञान गंगा भारत इस यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको इसी प्रकार के नए नए वीडियो की जानकारी प्राप्त हो सके। धन्यवाद।